Hello students, welcome back. Today we'll discuss about one of the types of supraglottic airway devices. Supraglottic airway devices जो कि हम डिस्कस कर रहे थे प्रीवियसली, जिसमें हमने कुछ टाइप्स डिस्क्राइब किए थे, डिस्कस किए थे, तो उनमें से एक टाइप आईजल होता है, वो हम डिस्कस करेंगे। सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइसेस जिनको हम लेरिंजल मास्क एयरवेज भी कहते हैं, जिसके कुछ टाइप्स हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। तो एक टाइप आईजल है जो कि हम आज डिस्कस करेंगे। आईजल भी एक सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइस है। आईजल सॉफ्ट होता है, जेल लाइक स्ट्रक्चर, और इसमें क्या होता है, जैसे कि दूसरे जो सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइसेस होते थे, दूसरे एल एम एज होते थे, उनमें कफ होता था, उनमें कफ होता था, इन्फ्लेटेबल कफ होता था, लेकिन इसमें कफलेस, ये एक कफलेस सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइस है, कफलेस एल एम ए है। तो ये किस चीज़ की बनी होती है? थर्मोप्लास्टिक इलास्टोमर की बनी होती है। इसमें क्या होता है, ये नॉन इन्फ्लेटेबल एनाटॉमिकल सील जो होती है वो क्रिएट करती है फेरिंजल, लेरिंजल या पेरी लेरिंजल स्ट्रक्चर जो होते हैं उनके साथ ये एनाटॉमिकल सील जो होती है वो क्रिएट करते करती है आईजल। तो ये नॉन इन्फ्लेटेबल होती है। जब आप इंसर्ट करोगे आईजल को तो बॉडी ओरल स्ट्रक्चर्स जो होते हैं, ओरल कैविटी, फेरिंजल, लेरिंजल या पेरीलेरिंजल स्ट्रक्चर जो होते हैं उनको ये सील करता है, उनके साथ ही अटैच होता है। तो इसकी एडवांटेज जो है, अगर एडवांटेज की बात करेंगे, आईजल सॉफ्ट होती है, जेल लाइक स्ट्रक्चर, तो मेन एडवांटेज जो है कंप्रेशन ट्रामा नहीं हो जाएगा। इससे कंप्रेशन ट्रामा जो होता है वो अवॉइड होता है, क्योंकि इसमें नॉन इससे नॉन इन्फ्लेटेबल सील जो क्रिएट होती है तो उससे कंप्रेशन ट्रामा होने के चांसेस कम होते हैं, जो कि दूसरे सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइसेस है जो कि इन्फ्लेटेबल डिवाइस होते हैं जिनमें हम कफ इन्फ्लेट करते हैं तो उनमें कंप्रेशन ट्रामा होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आईजल जो होती है इसका जो डिस्टल एंड होता है वो सॉफ्ट होता है, नॉन इन्फ्लेटेबल कफ होता है इसमें, जो कि फेरिंजल स्ट्रक्चर्स या लेरिंजल स्ट्रक्चर्स को सील करता है। और साथ साथ डिस्टल टिप जो होता है, डिस्टल नॉन इन्फ्लेटेबल कफ जो होता है वो प्रॉक्सिमल ओपनिंग जो होती है ईसोफेगस की उसके ऊपर बैठ जाता है। तो उससे क्या होता है, ईसोफेगस ओपनिंग और लेरिंजल इनलेट जो होती है उनको आइसोलेट करता है। दोनों ओपनिंग्स को ये एक दूसरे से अलग करता है। और इसमें एक एपिग्लॉटिक रेस्ट भी होता है। एपिग्लॉटिक रेस्ट इसलिए होता है, उसके ऊपर एपिग्लॉटिस जो होती है वो उसके ऊपर बैठ जाती है तो उससे वो नीचे नहीं आ जाती है। अब इसमें क्या होता है, इसमें दो ल्यूमिन्स होते हैं, एक सर्कुलर एयरवे ल्यूमिन होता है और एक ल्यूमिन होता है गैस्ट्रिक ट्यूब इंसर्शन पर्पज़ के लिए। तो दो ल्यूमिन्स जो आइजल में होते हैं इस सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइस में होते हैं। एक ल्यूमिन होता है जो कि एयरवे ल्यूमिन होता है जिसके थ्रू हम पेशेंट को वेंटिलेट करते हैं, और दूसरा ल्यूमिन जो होता है उसके थ्रू हम गैस्ट्रिक ट्यूब इंसर्ट करते हैं ताकि हम अगर कुछ सिक्रीशंस प्रोड्यूस होंगे उनको हम सक आउट कर सकते हैं। आईजल में एक बाइट ब्लॉक भी होता है, इनकॉर्पोरेटेड ट्यूब के अंदर ही एक बाइट ब्लॉक होता है ताकि अगर पेशेंट बाइट करेगा तो वो उसको डैमेज नहीं कर पाएगा। बाइट ब्लॉक के ऊपर एक हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, तो उस लाइन से वो एक गाइड होता है कि कितना डीप इंसर्ट करना होता है। यूजुअली ये साइज़ थ्री, फोर और फाइव में होता है। साइज़ थ्री आईजल, फोर आईजल या फाइव साइज़ आईजल जो होती है उनमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन होती है जो कि एक गाइड होता है कितना डीप आईजल को इस सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइस को इंसर्ट करना है। और ये जो लाइन होती है ये पेशेंट्स की टीथ्स के साथ आनी चाहिए। अब पीडियाट्रिक साइज़ जो होते हैं उनमें हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं होती है। तो आईजल में डिसएडवांटेजेस कंप्रेशन ट्रामा नहीं होता है, नॉन इन्फ्लेटेबल कफ होता है इसमें। अगर हम बात करेंगे दूसरे जो होता है उनमें कफ को इन्फ्लेट करना होता है, कभी कभार क्या होता है कफ में एयर लीकेज भी हो सकता है, तो ये प्रॉपर सील क्रिएट नहीं कर पाएगा। तो आईजल में ये एडवांटेज है, इसमें नॉन इन्फ्लेटेबल कफ होता है जो कि ऑटोमेटिकली ओरोफेरिंग्स की जो शेप होती है वो रिगेन करती है। तो इसमें डिफरेंट लेटेक्स फ्री होता है, वो भी एडवांटेज है। जिन पेशेंट्स में लेटेक्स एलर्जी होगी तो उनमें हम इजीली यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डिफरेंट साइज़ अवेलेबल होता है, size one, one point five, two, two point five, three, four, five. Size one जो होता है वो हम नियोनेट पेशेंट्स के लिए यूज़ करते हैं जिनका वेट टू टू फाइव के जी होगा। वन पॉइंट फाइव साइज़ जो होता है वो हम इन्फेंट्स में यूज़ करते हैं जिनका वेट, बॉडी वेट होगा फाइव टू ट्वेल्व के जी। और two size small paediatric patients जिनका वेट टेन टू ट्वेंटी फाइव के जी होगा। Two point five large paediatric patients जिनका वेट twenty five to thirty five के जीज होता है। इसी तरह साइज़ थ्री जो होता है स्मॉल एडल्ट्स जिनका वेट थर्टी टू सिक्सटी के जी, four size medium adults fifty to ninety के जी पेशेंट्स के लिए, और five size large giant adult patients जिनका वेट 90 केजी से ज़्यादा होता है। तो इंसर्ट हम कैसे करते हैं? पोस्टीरियर एस्पेक्ट जो होता है इसका, उसको हम लिब्रिकेट करते हैं। लिब्रिकेट किस चीज़? जाइलोकेन जेली, लिब्रिकेटिंग जेली जो होती है उसे हम लिब्रिकेट करते हैं। पेशेंट का हेड जो होता है उसको हम एक्सटेंड करते हैं, नेक को जेंटली फ्लेक्स करते हैं, जिसको हम मॉर्निंग स्निफिंग पोजीशन कहते हैं। और स्लोली हम क्या करते हैं, आई जेल जो होती है वो ओरल कैविटी में इंट्रोड्यूस करते हैं। कॉनकेविटी जो होती है, कॉनकेव सरफेस जो होती है वो डाउनवर्ड्स होनी चाहिए टुवर्ड्स the चिन, और इसको हम क्या करते हैं, स्लाइटली अंदर इंसर्ट करते हैं। हॉरिजॉन्टल लाइन जब पेशेंट की टीथ्स के साथ आ जाएगी, that means it is in correct position. और ब्रीदिंग सर्किट जो होता है उसको हम कनेक्ट करते हैं। उसके बाद रिमूवल कब हम रिमूव करते हैं, जब पेशेंट एक बार कॉन्शियसनेस रिगेन करेगा, रिफ्लेक्सेस, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स पेशेंट में प्रेजेंट होंगे। ओरल कैविटी को हम फेरिंक्स को हम सक्शन करते हैं। ये इसमें जो गैस्ट्रिक चैनल होती है, दूसरा ल्यूमन जो होता है उसके थ्रू हम पहले ही एक ट्यूब इंसर्ट करते हैं, सक्शन कैथेटर जो होता है वो इंसर्ट करते हैं। पेशेंट की ओरल कैविटी को हम सक आउट करते हैं, फिर आई जेल को हम इजीली रिमूव करते हैं। लेकिन एक बार पेशेंट अवेक होगा, कमांड्स, वर्बल कमांड्स जो होते हैं वो फॉलो कर रहा होगा, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, आई जेल को रिमूव करते हैं। तो आई जेल एक सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइस है, एक एल एम ए है, लेरिंजल मास्क एयरवे। तो ये जो टाइप है ये सॉफ्ट होती है, जेल लाइक, ये कफलेस सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइस है। दूसरे जो डिवाइस है सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइस हमारे पास अवेलेबल है, कुछ उसमें कफ्ड सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइसेस होती है। तो ये आई जेल कफलेस होती है, तो इससे ट्रामा हो, कंप्रेशन ट्रामा होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। इसका जो डिस्टल एंड होता है वो सॉफ्ट होता है, इसमें एक नॉन इन्फ्लेटेबल कफ होता है, एपिग्लॉटिक रेस्ट होता है जिसके ऊपर एपिग्लॉटिस बैठ जाती है। तो इसमें दो ल्यूमिन्स होते हैं, एक ल्यूमिन एयरवे पर्पज़ के लिए होता है और दूसरा गैस्ट्रिक ट्यूब इंसर्शन पर्पज़ के लिए, जिसके थ्रू हम एक सक्शन कैथेटर जो होता है वो इंसर्ट करते हैं ताकि हम oral secretions, pharyngeal secretions suck out करेंगे। इसमें कनेक्टर प्रॉक्सिमल एंड पे एक 15 एम एम कनेक्टर होता है जो कि हम ब्रीदिंग सर्किट, ब्रीदिंग अपैरेटस के साथ कनेक्ट करते हैं। प्रॉक्सिमल एंड पे एक बाइट ब्लॉक भी होता है जिसके ऊपर एक हॉरिजॉन्टल लाइन होती है जो एक गाइड होता है डेप्थ इंसर्शन पर्पस के लिए।
अब इसमें डिफरेंट साइज जो अवेलेबल होते हैं वो होता है one, one point five, two, two point five, three, four, five. तो एडवांटेज ये है इसमें कंप्रेशन ट्रामा होने के चांसेस बहुत कम होते हैं और नॉन इन्फ्लेटेबल कफ होता है तो एयर लीकेज होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। इंसर्शन टेक्निक हम पहले लुब्रिकेट करेंगे फिर इंसर्ट करेंगे और रिमूव तभी करेंगे जब पेशेंट एक बार कॉन्शियस होगा, पेशेंट कॉन्शियसनेस रिगेन करेगा, उसके जो लेरिंजियल रिफ्लेक्सेस, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्सेस होते हैं वो प्रेजेंट होंगे, उसके बाद ओरल सक्शनिंग करेंगे फिर जाके हम इसको रिमूव करते हैं। तो ये था टाइप आईजेल सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइसेस का एक टाइप, तो जिसमें सुप्राग्लॉटिक एयरवे डिवाइसेस हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, उसमें हमने कुछ टाइप्स भी डिस्कस किए थे। तो आज हमने आईजेल जो है कफलेस सुप्राग्लॉटिक डिवाइस जो कि थर्मोप्लास्टिक इलास्टोमर का बना होता है वो हमने डिस्कस किया। Hope you will understand. Thank you very much.